आज हम बनाने जा रहे हैं गुजराती ट्राडिशनल खांडवी तरह चाहिए हमें हाफ कप बेसन हाफ कप फ्रेश दही पानी और वन कप पानी नमर थोड़ी सी लाल मिर्च और थोड़ी सी खल्डी अब हम इसको वेंड करेंगे हमारा ये गोल रेडी हो गया रेडी हो गया है हम इसको सीधा कड़ाई में डाल देंगे इसको हमने पांच मिनट तक फिलाना है ये पांच मिनट में एकदम से रेडी हो गया अब हम गैस को बंद कर देंगे इसको गरम-गरम ही थाली में स्प्रेट करेंगे बाकी गोल को हम डग देंगे अब हम इससे स्पैचुला के साथ कवर कर देंगे बिल्कुल इसको पतला पतला रखना है अब हम आरए रखना है आरगी थाला चपी थाओशोघ वगय थाली अब हम नौत है रखना है इसलो को पतला दाbolla इसको हमें अच्छे से चारो तरफ से स्प्रेड कर लेना है अब इसी तरह से हम बाकी गोव को भी ऐसे ही स्प्रेड कर देंगे हमें इसे पांच मिनिट के लिए ठंडा होने के लिए रहतेंगे हमारा गरम हो चगा है अब हमें इसमें दाल लेंगे 2 टेबल स्पून ओई अब हम डालेंगे इसमें सासों अब हम इसमें डालेंगे नारेंगे इसमें डालेंगे अब्रादा जोकी हमने काजन अरिल का लिया है कि इसको हमने ग्रेटर के साथ प्रेट कर दिया रहे है कि अब आप कि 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 अब कि अब कि अब कि अब अबार मस्की इस तादे में अब हम इसको दीले दीले से सैंटस रठाकर दीले दीले से इसको रॉल करेंगे उसको भी ये जड़ा बड़ी प्रोल जाय हो गएंश्कों में थोड़ा खा दीले ये ये जारा बड़े स्लाइस हो गए है है इसको हम थोड़ा थोड़ा कर दीले कि इसी तरह से हम बाकी सभी रॉल करेंगे तो यह थी हमारी गुजराती ट्रेडिशनल कांडवी आपको कैसी लाइक शेयर और कमेंट करके हमें जुरूर पताईएगा तो तब तक के लिए बाई बाई